हेलो स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर चल रहा है थर्ड, यानी कि पादप जगत, जिसमें हम शैवाल, ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइटा के बारे में जान चुके हैं। तीनों ही हम अपने वर्ग के बारे में अच्छे से पढ़ चुके हैं। उसके बाद आता है हमारा फोर्थ जगत, जो है अनावृत बीजी, यानी कि जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म को नग्न बीज भी कहते हैं। नग्न बीज इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें तना, पत्ती सब कुछ पाया जाता है, लेकिन जो इनमें बीज का आवरण होता है वो नहीं पाया जाता, तो इसको इसलिए इन्हें नग्न बीजी कहते हैं। तो आज जानते हैं इसके विशिष्ट लक्षण के बारे में कि इनके विशिष्ट लक्षण क्या होते हैं, इन पौधों की पहचान आप किस तरीके से करेंगे। तो क्या होता है कि जो अनावृत बीजी पौधे होते हैं वो क्या होते हैं, वो बहुवर्षीय होते हैं, यानी कि काफ़ी लंबे टाइम तक जीते हैं ये पौधे। इनकी ऐसा नहीं होता कि इनकी कोई लिमिट एज होती है या सौ साल जिएंगे, दस साल जिएंगे, बीस साल जिएंगे, ये काफ़ी लंबे चार चार सौ पाँच पाँच सौ साल तक भी जीते हैं ये अनावृत बीजी पौधे जो होते हैं। और ये क्या होते हैं, काष्ठीय होते हैं। काष्ठीय होते हैं इसलिए यानी कि इनमें लकड़ी बहुत ज़्यादा मिलती है, जिससे बहुत सारा सामान बनना बनता है, फर्नीचर का जो सामान बनता है, सजावट के रूप में इनका यूज़ होता है, सब हर तरीके से जो जिम्नोस्पर्म होते हैं इनका हर तरीके से यूज़ है, यानी कि टोटल फर्नीचर इन्हीं से बनता है, डेकोरेशन में इनका यूज़ होता है, काफ़ी इनका मतलब इनका बहुत सारे यूज़ हैं इन प्लांट्स के। अब क्या होते हैं कि जो इनके जो बहुतायत जातियाँ होती हैं, यानी कि इनकी जो बहुत सारी जातियाँ होती हैं वो जीवित जीवाश्मी होती हैं। जीवित जीवाश्मी यानी कि मरने से पहले भी उपयोगी होती है और मरने के बाद भी ये उपयोगी होती हैं, इसलिए इनको जीवित जीवाश्मी कहते हैं। इसके एग्जाम्पल हैं सिकोया और दूसरा जीनोजो बाइलोबा। इसके दो एग्जाम्पल हैं कि जो जीवित जीवाश्म के अगर आपको एग्जाम्पल पूछता है कोई कि जिम्नोस्पर्म के जीवित जीवाश्म के एग्जाम्पल हमें चाहिए बताओ, तो सिकोया लिख सकते हैं आप, जीनोजो बाइलोबा लिख सकते हैं। उसके बाद आता है तीसरा कि जो अनावृत बीजी पौधे होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें अनावृत बीजी पौधे का सबसे लंबा पौधे का नाम क्या है या फिर विश्व का सबसे लंबा पौधा कौन सा। तो विश्व का जो सबसे लंबा पौधा है और अनावृत बीजी पौधे का जो सबसे लंबा पौधा है वो है सिकोया सेम्परवाइरेंस। ये कैलिफोर्निया में मिलता है, यहाँ नहीं मिलेगा ये, ये कैलिफोर्निया में मिलेगा, ये विश्व का सबसे लंबा पौधा है। अब आता है तीसरा कि इनमें जाइलम फ्लोएम पाए जाते हैं और इनमें संवहन ऊतक भी पाए जाते हैं। अब आता है कि जाइलम फ्लोएम के कार्य क्या होते हैं, जाइलम फ्लोएम करते क्या है इनमें। तो जाइलम जो होता है वो मृदा से खनिज पदार्थों का अवशोषण करता है, और फ्लोएम क्या करते हैं, फ्लोएम पत्ती में बनने वाले जो पोषक पदार्थ होते हैं उनकी समस्त पौधों की जड़ों तक पहुंचाते हैं। यानी कि जो पत्ती में जो पोषक पदार्थ कैसे बनेंगे, जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पत्ती क्या करती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भोजन बनाती है, उसमें जो भोजन भोज्य पदार्थ बनते हैं या फिर पोषक पदार्थ बनते हैं, तो उसमें फ्लोएम का कार्य, जाइलम का कार्य, सॉरी फ्लोएम का कार्य ये होता है कि जो पोषक पदार्थ होते हैं वो पौधे की जितनी भी भाग है, जड़ तना पत्ती, पत्ती में बनते हैं जड़ तना और उसके जितने भी पार्ट्स हैं सब में वो उन पोषक पदार्थों को पहुंचाता है। अब जो इन दोनों के जो ऊतक होते हैं जाइलम और फ्लोएम के, उसके समूह को बोलते हैं संवहन ऊतक।
जाइलम में क्या पाई जाती हैं? जाइलम में वाहिनियाँ नहीं पाई जाती हैं और फ्लोएम में सहकोशिकाएं नहीं पाई जाती हैं इनमें, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट कि जो नर और मादा पौधे होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। नर अलग होगा, मादा अलग होगा, यानी कि दोनों में जननांग भी अलग-अलग पाए जाएंगे। और जो जननांग होते हैं वो इनमें टॉप पे पाए जाते हैं, यानी कि इन पे ऊपर पाए जाते हैं जननांग इनमें। इन पौधों के जो ऊपरी भाग में जब जननांग पाया जाता है उसमें क्या पाया जाता है? उसमें महाबीजाणु पर्ण यानी कि मेगास्पोरोफिल पाए जाते हैं। और मादा पौधे के जननांग में क्या पाया जाता है? माइक्रोस्पोरोफिल पाए जाते हैं। ये बात हमेशा याद रखना, अगर कहीं पे मेगास्पोरोफिल आ जाए यानी कि महाबीजाणु आ जाए तो वो हमेशा मादा भाग में पाया जाता है। और जो माइक्रोस्पोरोफिल आ जाए, माइक्रोस्पोरोफिल लघु बीजाणुपर्ण, सूक्ष्म बीजाणुपर्ण, वो हमेशा नर पौधे में पाए जाते हैं, ठीक है। जितने भी महाबीजाणु पाए जाएंगे वो हमेशा मादा पौधे में पाए जाएंगे, ठीक है। अब आता है कि जो महाबीजाणु पर्ण होते हैं क्या करते हैं, वो भीतर ही बहुतायत मात्रा में महाबीजाणु धानियां बना लेते हैं अपने। महाबीजाणु धानियों के अंदर क्या बनता है? महाबीजाणु धानियों के अंदर बहुत सारी मातृ कोशिकाएं बनेंगी। मातृ कोशिका क्या करेंगी? वो अर्धसूत्री विभाजन कर लेंगी। अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप वो क्या करेंगी? वो किसी नए युग्मज का निर्माण कर लेंगी। नए युग्मज का निर्माण करने के बाद क्या होगा? उनमें फिर समसूत्री विभाजन होगा, ठीक है। ये प्रोसेस तो हमारा चलता ही रहेगा, लेकिन आज हमने जाना इनके विशिष्ट लक्षणों के बारे में। उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक में जानेंगे कि इनमें डिवीजन किस तरीके से होता है।